नमस्कार आप देखरें नित्यनुटी भी नित्यनुटी में आपका स्वागत है यह बात करते हैं ब्यार की कोछ खास कबरों की और में आपके साथ बनुत कमा सेर गाटी में बारी बर्साद से इट बट्टेदारों का तकरीवन दस लाग का नुकसान आवस प्रिकंड के महुआबा गाओं के पास बारी बारिस होने से एनेस बट्टे पर 15 लाग का नुकसान हो गया बट्टा मालिक मुकतर खान ने बताया की बिना बर्साद के ही पानी होने से 15 लाग रुपए का नुकसान हो गया है बर्सा होने से चेमबर में बोजा 3 लाग इंट पूरी तरह से नहीं पका और चेंबर भी दस गया इंट के खल्यान में रखे कच्चे इंट का भी नुक्सान हो गया उन्होंने बताया कि इंट बट्टे पर काम कर रहे तकरीवन सौ मजदूरों को भी बैट कर पैसा देना पड़ रहा है सिर गाटी से मौम्मस सहीद की वाकी आपको बताते हैं मौम्मस सहीद की ग्रांड रपोर्ट नमस्कार आप देख रहे हैं नितियानिस टीवी अभी महवामा में हम आयवे हैं हमारे साथ इट बट्टा के मालिक मुक्तार खान साहब है जालना चाहते हैं कि जो इट था वो चेंबर में फंस हुका है कितना जालना चाहिए उत बट्टा हुआ है क्या जाओ यहां जाए इट भट्टा बोजा हुआ हुआ है इट हमारा जी करीब तीन लाख चेंबर में बंस गया बुरा बुरे ढंग से समझे ज़गा है पाली यतना सोचा भी नहीं था लग एक बारिस होगा एक बैक बषा हुआ हु तो सब वहीं रह गया, वहां से आया नहीं कुछ भी, और जो बोजा हुआ रिख ज़िया, इन सब्सवर छटी याइगी तीन लाख इट बोजा हुआ बंस गया, चेमबर में धस गया, जो छमारा है, उसे बहुत बड़ा छटी है, और सरकार को चाहिए, बहुत बोजा हुआ हम बटाबन होने का कोई टाइम नहीं कितना बटा में आप मुझदूरिया काम करते हैं जो को बटा के पैसा देना है जब मजदूर को चुटी नहीं हुआ था पानी बैद बरस गया है फुर्ट हो खाना पीना मेजदूरि उनको खुरा की सब कुद हम लोगों को देना पड़ता ह कितना लुक्सान है कम से कम हमारा 15 रुपय का नुक्सान है वहनने सोचिए कि यह तीन लाग इट इट तो इसमें भश गया चमर बोजा हुआ चार-पांच लागी डुपा गया जो बना हुआ था पानी एक बैग बरसा हुए ना बरसा जो एक बैग हुई उसके में तो हम लोग को कोई संभलने का मोका मिला ने संभम को बहुत बढ़ नुक्सान हुआ अच्यहति है अब चाहते संभी को भी हम लोग को लाप देना है तो सरकार को प्रेद्यार मिर्शा से 스मा पर करते हैं कि हम लोगा टेक्स माफ कर दिया जाएं सरकार को यहीं अपील है बहुत बनाने का टाइं है और बनाने का मेंट टाइम हम लोग जेड बईसाथ, दो महिना रहता है, अब यही दो महिने में तो तीन बार बरसा जो हो गया, इसमें बहुत बड़ा नुक्सान हुआ है, तो यह थे मोकतार खान साहब, यह इडबटा के अलर थे, आप देख सकते हैं, हम दिखाना चाहेंगे कि देख लिजे क्या इस्तिती है, पूरा चेंबर में धास चुका है, बहुत बली शती है, बहुत बली शती है, बहुत बली शती है, उधर लेले, जीग, शुबरा.